हलो दोस्तो, स्वागत है हमारे नए वीडियो में आज की वीडियो में हम लोग एक कॉमेड़ी ड्रामा मुवी को एक्स्प्लेन करने माले हैं जिसे 2012 में रिलीज किया गया था और इस मुवी का नाम है The Dictator इस कहानी में हम लोग Aladin नाम के एक राजा को देखेंगे जो कि एक नमबर का बियोकूफ होता है वो बियोकूफ के साथ साथ सनकी और पागल भी है वो अपने पागलपन के वज़े से क्या का कारनामे करता है यही हम इस मुवी में देखेंगी तो चलिए इस मूवी को सुरू करते हैं इस मूवी के सुरुआत में हमें एक देस वाडिया दिखाया जाता है इस देस में एक बच्चे का जन्म होता है जिसका नाम अलादीन है अलादीन के जन्म के बाद उसकी माँ को मार दिया जाता है इसके कुछ सालों बाद उसके फादर की भी हतिया कर दी जाती है अपने माबाप के मरने के बाद साथ साल की उम्र में ही अलादिन राजा बन जाता है इसके बाद इस मूवी का सिंध सिप्ठ होता है और हमें कई साल बाद कवग दिखाया जाता है अब अलादिन बड़ा हो चुका है लेकिन बड़ा होने के साथ साथ अब वो संकी और पागल बन चुका है एक बार वो अपने देश में ओलंपिक गेम रखवाता है जिसमें वो खुद भी पाटिसिपेट करता है दोडने के दोरान जब भी कोई रेनर उससे आगे निकलने के कोसिस करता वो उसे गोली मार देता था और वो ऐसे करते ही वे सारे गेम्स जीत जाता है वो इस पूरे ओलंपिक में 14 गोल्ड मेडल जीतता है अब उसके मन में जो भी आता है वो उसे करता है एक दिन अलादिन अपने महल से बाहर आता है और वो अपनी जनता से ये बोलता है एक दिन सारी दुनिया हमारे आगे जुकेगी क्योंकि हम लोग जल्द ही परमानु हत्यार तैयार करने वाले हैं इस हत्यार को हमने हमला करने के यह नहीं बनाया है लेकिन हम परमानू हथियार के जरिये सांती बहाल करेंगे ऐसा बोलकर वो हसने लगता है इसके बाद वो अपने नुकलियर रिसर्च सेंटर में जाता है वहाँ वो अपने चाचा तामिर से मिलता है इसके बाद वो लोग अलादीन को लेकर अंदर जाते है अंदर जाकर अलादीन देखता है उसका मिसाल बहुत छोटा है ये देखकर अलादीन को बहुत गुस्सा आता है और वो अपने साइंटिस्ट नडाल को बुलाने के लिए बोलता है इस पर बाकी के साइंटिस्ट उसे बताते है जब आप पिछली बार यहां आये थे तब आपने नडाल को मरवा दिया था अलादीन को नडाल के बारे में याद नहीं था जब वो दो साल पहले यहां आया था तब उसने गुस्से में आकर नडाल को मरवा दिया था अलादीन ये सब सोच रहा होता है तबी सामने ख़़ा साइंटिस्ट उससे बोलता है सायद आप नडाल के बारे में भूल गए होंगे इस पर अलादीन हसने लगता है और वो कहता है मैं कोई भी बात नहीं भूलता हूँ इसके बाद अलादीन उस साइंटिस्ट को भी मरवा देता है इसके बाद अलादीन अपने महल में वापस आता है यहां हम देखते हैं अलादीन के प्रेसनल सेक्योरिटी में सिर्फ लड़कियां होती है वो ऐसा इसलिए करता है ताकि जब भी उसका मन हो वो इनके साथ घपाघप कर सकी एक बाद जब अलादीन अपने महल से बाहर निकलता है तभी एक आदमी उसके सामने आ जाता है और उस पर हमला कर देता है और वो आदमी अलादीन को गोली मार देता है जिससे अलादीन की वहीं पर मौत हो जाती है लेकिन बाद में हमलेगों को ये पता चलता है इस आदमी को भी मरवा दो अलादीन के यहां से जाने के बाद उसके चाचा किसी को कॉल करती हैं और वो उससे बोलते हैं अलादीन इस बार भी बच गया लेकिन अब हमें उसके जैसा दिखने वाला एक सक्स को ढूनना पड़ेगा ताकि वो हमारा काम कर सके यहां पर हम लोग अलादीन की तरह दिखता था लेकिन वो आदमी भी अलादीन की तरह ही बेवकूफ होता है वहें दूसरी तरफ हम लोग अलादीन को देखते हैं जो कि एक होलिवूड एक्टरेस के साथ घपाघप कर रहा होता है इसके बाद वो उसके साथ एक फोटो किलिक करवाता है और तो वो उससे कहते हैं तुम्हें अमरीका जाकर पर्मानु हथियार बनाने के बारे में सफाई देनी होगी और तुम्हें वहाँ बताना होगा तुम ऐसा क्यों कर रहे हो और अगर तुमने ऐसा नहीं किया तब वो लोग यहाँ फोज भीज देंगे और यहाँ कबजा कर यह सुनकर अलादीन डिसाइड करता है कि वो अमरीका जाएगा इसके बाद वो अमरीका आ जाता है जब उसका काफिला सडकों से गुजर रहा होता है तब यहाँ के लोग उसके खिलाफ नारे लगाते हैं क्योंकि अमरीका के लोग यह चाहते थे कि वाडिया एक लोकतंतर इस बन जाए और अलादीन जैसा पागल राजा वहां से खत्म हो जाए इसके बाद अलादीन अपने सेक्योरिटी हेट से मिलता है जिसका नाम क्लेटोन होता है वो आदमी अलादीन को बिल्कुल भी पसंद नहीं करता है उसी राद जब अलादीन अपने होटल में सो रहा हो काट देता है इसके बाद वो उसकी दार्ही को जला देता है लेकिन दार्ही पर इतनी जोरों की आग लगती है कि वो खुद भी जल जाता है इसके बाद किसी तरह अलादीन अपने आपको रसीयों से आजात करता है और वो यहां से निकल जाता है अब अलादिन की दार ही कट चुके थी इसलिए वो बिल्कुल अलग बिख रहा था और कोई भी उसे पहचान नहीं पा रहा था अगले दिन अलादिन उसी जगह पर जाता है जिस जगह पर उसे भासन देना था तब ही वो देखता है उसका हमसकल उसके चाचा तामीर के साथ यहां आया है और वो भासन देने के लिए जा रहा है यह सब देखकर अलादिन को समझ में आ जाता है उसके साथ जो भी कुछ बुरा हो रहा है यह सब उसके चाचा ने किया है यह देखकर अलादिन को अपनी स्कूटी में बैठाती है और यहां से ले जाती है इसके बाद जोई उसे एक दुकान पर लेकर जाती है और इसी दुकान में जोई काम करती है और उसे यह पूछती है क्या तुम मेरे साथ मेरे दुकान पर काम करना चाहोगे लेकिन अलादीन उससे बोलता है मैं तुम वो उसका पिछा करने लगता है पिछा करते हुए वो एक बार तक पहुंच जाता है और इस बार में वही लोग आया करते थे जो कि अलादीन से नफरत करते थे तभी वहाँ पर काम करने वाला एक आदमी अलादीन को पहचान लेता है और वो यहां सभी को बताता है कि ये आदमी कोई और नहीं बलकि अलादीन है इस बार में अभी जितने भी आदमी आये थे उन सभी को अलादीन ने मरवा दिया था लेकिन इन में से कोई भी नहीं मरा था बलकि वो लोग अपने देश से भाग कर अमरीका आ गये थी इसके बद सारे लोग गुस्टे की नजर से अलादीन के दरब देखते हैं और वो सारे लोग इसे पकड़ लेते हैं और इसे मारने की सोचते हैं वो लोग अलादीन को मारने ही वाले थी लेकिन उसी वगत नदाल वहाँ पहुँच जाता है और यहां आकर वो सभी को बताता है यह अलादीन नहीं है बलकि मेरा कजन है नदाल भी अलादीन को पहचान लेता है और वो अलादीन से पूछता है तुम यहां क्या कर रहे हो तब अलादीन नदाल को बताता है उसके चाचा तामीर ने उसे धोखा दिया है और उसके चाचा पूरे वाडिया पर कबजा करना चाहते है अलादीन उससे मदद मांगता है और वो कहता है तुम्हें मेरी हेल्प करनी पड़ेगी नदाल उसके मदद करने के लिए तयार हो जाता है लेकिन वो यहाँ एक सर्थ रखता है और वो कहता है मुझे मेरी नौकरी वापस चाहिए इस पर अलादीन भी मान जाता है इसके बाद अगले दिन नदाल और अलादीन उस होटल के पास जाते है जहां अलादीन का हमसकल रहता था तभी वहाँ पर अलादीन जोई को देखता है और उसे देखकर वो छुपने लगता है नदाल उससे पूछता है तुम उस लड़की से क्यों छुप रहे हो अलादीन उससे कहता है मुझे वो लड़की पसंद नहीं है तब नदाल अलादीन को समझाता है अगर तुम्हारी जान पहचान उस लड़की से अच्छी है तब हम लोग इस होटल में असानी से घुश सकते हैं इसके बाद अलादीन फिर से जोई के पास जाता है और उसके सौप में काम करने लगता है लेकिन वो यहां अच्छे से काम नहीं करता है तब ही अलादीन के पास नदाल का कॉल आता है और वो इसे बताता है उसने सारा प्लान तयार कर लिया है वो उससे कहता है हम लोग कैंटीन के बहाने होटल के अंदर जाएंगे इसके बाद हम लोग नकली अलादीन को वहाँ से हटा देंगे और असली अलादीन याने तुम्हें वहाँ भेज देंगे धीर धीरे अलादीन को इस सौप में अच्छा लगने लगता है और अब उसे जोई से भी प्यार हो जाता है और अब वो इस सौप में अच्छे से काम करता है अलादिन सौप को चलाने में जोई की बहुत मदद करता है जिससे इस सौप की सिल काफी बढ़ जाती है एक दिन अचाना के सौप में एक औरत को दर्द होने लगता है क्योंकि वो प्रेगनेंट होती है और इनके पास इतना वक्त नहीं होता है कि ये लोग उसे होस्पिटल पहुँचाते अलादिन इन लोगों से ही कहता है हमें इसकी डिलेवरी यहीं पर करनी होगी अलादिन को कुछ भी पता नहीं था लेकिन फिर भी वो उस औरत के सक्सेस्पुल डिलेवरी करवा देता है ये देखकर जोई बहुत खुश होती है और वो अलादिन से इंप्रेस हो जाती है अब ये दोनों एक दुसरे से प्यार करने लगते है जोई अलादिन से ये बोलती है वो अपनी पूरी जिंदगी अलादिन के साथ गुजारना चाहती है लेकिन इससे पहले ही अलादिन उससे बोलता है मैं तुम्हे कुछ बताना चाहता हूँ इसके बाद वो जोई को अपनी सचाई बताता है सारा कुछ सच जानने के बाद वो अलादीन को देकर बहुत डर जाती है और उससे बहुत गुसा हो जाती है वो उसे यहां से जाने के लिए बोलती है एक दिन जब अलादीन रास्ते से गुजर रहा होता है तब वो टीवी पर अपने देश के बारे में देखता है वहाँ के लोग अलादीन के वहाँ से जाने के बाद बहुत खुस है और वो लोग अब अलादीन के जैसा राजा नहीं चाहते है जो कि एक पागल ताना सा है अलादीन को ये देखकर बहुत दुख होता है और वो सोचता है उसे इस पूरी दुनिया में कोई भी पसंद नहीं करता है इसके बाद वो अपनी जान लेने के लिए पुल में जाता है वो पुल से कूद कर अपनी जान देने ही वाला होता है लेकिन तभी वहाँ पर नदाल आ जाता है नदाल उसे समझाता है और अलादिन उसकी बात मान जाता है और वो अपने मरने के प्रोग्राम को कैंसल कर देता है इसके बाद वो नदाल के साथ मिलकर बड़ी मुश्किल से होटल के अंदर जाता है इसके बाद वो नकली अलादिन को वहां से भगा देता है और खुद उसकी जगह ले लेता है इसके बाद अलादिन उस जगह पर जाता है जहां आज वाडिया का नया समीधान पढ़ा जाना था लेकिन अलादिन उस पेपर को फार देता है जहां ये लिखा होता है कि अब वाडिया एक लोकतांत्रिक देस है अलादिन यहाँ पर ये बोलने ही वाला होता है कि अब वाडिया में फिर से उसी तरह राज चलेगा जैसा कि वो पहले किया करता था लेकिन इससे पहले ही वो जोई को देखता है और उसको देखकर अलादिन अपना मन बदल लेता है जोई को देखकर वो फिर से एलान करता है कि अब वाडिया में तानासान नहीं चलेगा बलकि वाडिया एक लोक्तांत्रिक देस बनेगा ये सुनकर वहाँ के सारे लोग बहुत खुस होते है लेकिन तभी आजानक तामिर वहाँ आ जाता है और वो अलादिन पर गोली चलाने लगता है वो गोली अलादिन को लग नहीं वाली होती है लेकिन तभी उसका हमसकल वहाँ आ जाता है और वो गोली उसके हमसकल को लग जाती है इसके बाद अलादिन जोई को भी अपने देस वाडिया ले जाता है और वहाँ ये दोनों साधी कर लेते हैं साधी के दवरान जोई उसे बताती है कि वो एक जोईस है ये सुनकर अलादिन मन ही मन बहुत गुस्टा होता है और वो जोई को भी मरवाने के लिए बोल देता है और ये मोवी यहीं पर खत्म हो जाती है अगर आपको ये मोवी अच्छी लगी हो तो एक लाइक जरूर कर देना और ऐसे ही वीडियोज के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में